आज की ये दूसरी क्लास क्लियर है? It's blur, yes sir, yes sir. देखना एक बार क्लियर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? बच्चे कह रहे हैं ब्लर आ रहा है। हाँ, सुबह सुबह की क्लास ना थोड़ी और जल्दी करनी पड़ेगी मुझे। हाँ ठीक है, ये अभी भी ब्लर है। कैमरे की सेटिंग भी आउट हो गई है थोड़ी। सर corporate अकाउंट में मैं फाइनल अकाउंट और कैश फ्लो स्टेटमेंट नहीं करा है अभी, तो प्रियांशु करना पड़ेगा इसको, क्योंकि इन दोनों में से कोई कैश फ्लो पहले करो या फाइनल अकाउंट, वो आपके चॉइस है, करना पड़ेगा। दिख रहा है क्वेश्चन? दिख रहा है? दिखाओ। ब्लर है। हाँ हाँ, आह, हे भगवान, क्वेश्चन विजुअल ही नहीं है आपको ना, थोड़ा और बड़ा करें। अब बताओ, अब तो मैंने सारी हद पार कर दी यहाँ पे, इसको कहाँ ले जाएँ? चलो एक आइडिया, इधर थोड़ा, ना ना ना, चलो जी स्टार्ट करते हैं, अब क्या करें। क्लियर है सर, ओके। चलो अब देखो, हमें क्वेश्चन एक है, आपकी किताब में भी एक है, देख लो ऑनर्स वाले बच्चे, देखो है आपकी किताब में क्वेश्चन ये फर्स्ट? नहीं, ऑनर्स वाले भी तो देखेंगे, आपके पास तो प्रोग्राम की बुक है। नहीं है ये?
है ही नहीं। चलो पहले एक प्रैक्टिस कर लेते हैं, अब अगली क्लास से ऑनर्स का भी लगाएंगे हम। क्वेश्चन कहता है सर शेयर होल्डर फंड दे दिया जिसमें इक्विटी, प्रेफरेंस शेयर, रिजर्व, और देखो ये सरप्लस को ना नेगेटिव में ऐसे ब्रैकेट करके लिखा है, तो इसका मतलब समझ रहे हो क्या है? इसका मतलब लॉस है ये। फिर लॉन्ग टर्म बोरोइंग, डिबेंचर दे दिया इन्होंने, trade payable, creditor, balance sheet दे दिया। बैलेंस शीट क्या समझो, और यहाँ पे एक दे दिया प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। कहता है a scheme of reconstruction has been agreed amongst the shareholder and creditor and approved by the court following silent feature. Court ने बोल दिया भाई कर लो रिकंस्ट्रक्शन, कोई चिंता वाली बात नहीं है, आप करो स्टार्ट आगे रिकंस्ट्रक्शन, और सभी ने मिलके एग्री कर लिया कि हाँ भाई हमें करना ही करना है। कहता है equity share are to be reduce to three each fully paid up. कहता है भैया जितने भी इक्विटी शेयर हैं इसको रिड्यूस कर दो, दस रुपए है ना, इसको रिड्यूस करके कितना कर दो, तीन कर दो। तो एंट्री क्या करेंगे सर, पहले इक्विटी शेयर कैपिटल और to new equity share capital और टू, टू क्या करोगे सर, टू रिकंस्ट्रक्शन, फायदा होगा तो थोड़ा शॉर्ट में लिख दिया। तो भैया इक्विटी शेयर कैपिटल हमारे पास था छह लाख का, ये छह लाख का था। अब कहता है कि भैया इसको ना आप ना कितने का कर दो, तीन का, तो छह को साठ हजार को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, एक लाख अस्सी हजार। फायदा हो गया हमारा चार बीस। हर बच्चे से हर एक एंट्री के बारे में पूछूंगा और आपको बहुत जल्दी जल्दी जवाब देना, सर समझ में आ गया आगे चलो। पहली एंट्री हर बच्चों को समझ में आ गई क्या? फर्स्ट एंट्री समझ में आ गया हर बच्चों को? फर्स्ट एंट्री क्लियर है हर एक स्टूडेंट को? जल्दी जल्दी जवाब दो। यस यस सर, थोड़ा सा समय लेंगे, एक ही क्वेश्चंस करेंगे आज हम, लेकिन हर एक बच्चों का कंसर्न लेना जरूरी है। हर बच्चा बोल दे कि सर एक बार समझ में आ गया है, फिर आगे बढ़ा जाए।
चलिए साहब, सर ये कंपनी लॉ के सेक्शन में आता है, बिल्कुल आता है, कंपनी लॉ के सेक्शन में ही है ये सेक्शन, मेरे ख्याल 55 है ये, आपको आगे क्वेश्चंस में मिल जाएगा। कहता है 9% प्रेफरेंस शेयर होल्डर, यानी सर इसकी बात चल रही है, इसकी, इसकी बात चल रही है। 9% प्रेफरेंस शेयर होल्डर एग्री एक्सेप्ट करता है भैया 12% डिबेंचर फेस वैल्यू 1,20,000 issue at par full satisfaction. बोलता है भैया हमारे पास जो 9% प्रेफरेंस शेयर होल्डर है दैट इज वो कितने के हैं, वो है 2 लाख के। ये कहते हैं भाई मेरे को एक काम कर, तू डिबेंचर दे दे, यानी मैं तुझे डिबेंचर दे दूं, और बोलता है डिबेंचर पता है कितने दे दे, नाइन पर, आ, ट्वेल्व परसेंट वाला डिबेंचर दे दे, और ज्यादा मत दे मुझे तू, तो मुझे कितने का दे दे, 1,20,000 का दे दे, फुल सेटिस्फेक्शन, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए। इसका मतलब 80,000 रुपए ये अपने छोड़ने को तैयार है, तो ये फायदा हो गया। दूसरी entry sir preference share capital कितने परसेंट है sir, preference share capital 9%, 9% account debit, और टू 12% डिबेंचर, 12% डिबेंचर और टू रिकंस्ट्रक्शन। तो भैया प्रेफरेंस शेयर था 2 लाख, 1,20,000, 80,000। बताओ किसी बच्चों को कोई दिक्कत? सेकंड एंट्री में भी आप अपनी अटेंडेंस दे दें कि भैया समझ में आया कि नहीं आया। सेकंड एंट्री सभी को समझ में आ गया? फिर मैं थर्ड पे जाऊंगा। सेकंड हर बच्चे को समझ आ गया या नहीं आया? क्योंकि आप सभी लाइव में हो, पता नहीं कैसे पढ़ रहे हैं। प्रियांशु का कहना है नहीं आया सर। अब प्रियांशु आप हैंड रेज ही कर दो फिर तो, क्या नहीं आया वही देख लेंगे, पूछ ही लेते हैं हैंड रेज करके, बात करके पूछ लेते हैं क्या नहीं आया। आकाश तन्नू का कहना है ओके, जल्दी जल्दी करो प्रियांशु, नहीं तो मैं आगे बढ़ जाऊंगा, आपको मौका दिया जा रहा है अभी, आप पूछ लो हैंड टू हैंड, नहीं तो ये डाउट डाउट रह जाएगा। सी पे चलते हैं। कहता है interest due on unsecured loan paid 40% discount. अब ये कौन सा था, नंबर 2 था, ये नंबर 3।
इंटरेस्ट ड्यू। अब सबसे पहले तो इनसिक्योर्ड वाला देखो, तो इंटरेस्ट एक्रूड ऑन डिबेंचर ये रहा, यानी ये तीस हजार वाले की बात कर रहे हैं भैया, तीस हजार था, इसने बोला कि भैया हमें पेमेंट कर दो और उस पर discount कर दो फोर्टी परसेंट, यानी हमें पूरा पैसा मत दो, फोर्टी परसेंट काट करके दो। तो कितना काटना है सर, कितना काटना है? तो बोल रहे हैं कि बारह हजार रुपए कम दे देना, इनका कहना है। ओहो फायदा हो गया। तो interest due on unsecured, unsecured US लिख दिया मैंने, ठीक है, टू। अब कहता है क्या करो सर, इसको पेड करो। पेड करोगे तो कहां से दोगे, बैंक से ही तो दोगे आप पैसा, पैसा थोड़ी ना अपने आप आ जाएगा, बैंक से देना होगा। और टू, टू क्या करें, फायदा Reconstruction, Reconstruction तो तीस हजार। और भैया बैंक से पैसा कितना, बारह हजार माफ कर दिया तुमने, तो यहां तो बारह लिख दो, तो अठारह हजार पेमेंट करके छुट्टी। लो जी तीसरी एंट्री में भी बता दो, तीसरी एंट्री कर दी मैंने, खत्म होने वाला है सवाल, देखो कितनी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। आ? इंटरेस्ट वाला, पहले इंटरेस्ट की हिंदी समझते हैं। Interest due on unsecured loan paid at forty percent discount, उसको पैसे देंगे लेकिन चालीस परसेंट discount पे देंगे। इसका मतलब है कि भैया तेरा जितना पैसा बच रहा था चालीस परसेंट तुझे कम देंगे। अब तुझे कम देंगे चालीस परसेंट तो मुद्दे की बात है सर, तुझे बारह हजार रुपए कम देंगे, तो देंगे कितना तुझे, अठारह हजार रुपए। तो बड़ी सिंपल सी बात है, तेरा सबसे पहले तो लाइबिलिटी से मैंने सारा इंटरेस्ट डेबिट कर दिया, बैंक से तेरे को अठारह हजार दे दिया, तू ही तो कह रहा था कि भाई बारह हजार कम दे, और बारह हजार मेरा फायदे में डाल दिया मैंने। चलो, interest accrued eleven percent debenture paid fifty percent, number four. अब इंटरेस्ट ड्यू की बात चल रही है, किसकी, कौन से ड्यू की बात चल रही है, इलेवन परसेंट डिबेंचर की बात चल रही है सर। और कितने रुपए का था, चेक करो चेक करो चेक करो चेक करो, चौवालीस हजार। बोलता है कि भैया मेरे को नहीं चाहिए सारे पैसे, हम आपकी कंपनी के ऊपर तरस खा के फिफ्टी परसेंट का discount दे रहे हैं। इसका मतलब interest due on eleven percent debenture account debit और टू बैंक से पैसा दो और टू फायदा, क्या लिख दिया ये, Reconstruction.
सर कितना बैंक से जाएगा? पहले तो था चौवालीस, फिर हो गया बाईस, फिर हो गया बाईस। अब इस दोनों एंट्री को आप देखिए, जिस बच्चे का डाउट है आप पूछिए मुझसे। इसके बाद क्रेडिटर है, किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए, यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए। इसमें हम बैलेंस शीट भी बना के दिखाएंगे, नई वाली बैलेंस शीट, पूरा का पूरा क्वेश्चंस करेंगे। एक क्वेश्चन होगा लेकिन क्वेश्चंस करने के बाद सब एकदम क्लियर हो जाना चाहिए आपको। वैसे मेरा मानना है कि corporate अकाउंट को दो हिस्से में बांट देना चाहिए। पहले तीन यूनिट एक सेमेस्टर में देना चाहिए, एक तीन यूनिट अगले सेमेस्टर में दे देना चाहिए। जो आलतू फालतू के सब्जेक्ट दे रखे हैं उस सब्जेक्ट को हटा के कम से कम आधा आधा कर दे ताकि बच्चा अच्छे से पढ़ पाए। नहीं तो इस चैप्टर को अच्छे से पढ़े तो सारी चीज़ों को समझ के करेंगे। अब यहाँ पे रेस लग रही है आप लोगों की, आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, दौड़ रहे हो, सिलेबस खत्म, सिलेबस खत्म, सिलेबस खत्म, सिलेबस खत्म, क्या आएगा नहीं पता, समझ में आ रहा है नहीं पता, पेपर में क्वेश्चन आएगा कर लो, जल्दी करो जल्दी करो, भाग रहे हैं भाई। तो ये तो सिस्टम बड़ा ही बेकार हो गया। और क्या दे दिया, सात सब्जेक्ट दे दिए उन्होंने, सात सब्जेक्ट में अनसंड सब्जेक्ट भर दिए आपके। अब बच्चा भी परेशान है, सब्जेक्ट के नाम नहीं पता होंगे। मैं लिटरली बोलूँ ना, अगर मैं पूछ लूँ ना फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के सारे सब्जेक्ट के नाम गिन लो, फर्स्ट वाले भूल चुके होंगे, ठीक है, सेकंड सेमेस्टर के याद नहीं होंगे। तो इसको मेरे हिसाब से तो भाई भाई दो बार में पढ़ाना चाहिए, एक पार्ट अभी दे देना चाहिए और थोड़ा सा जो एडवांस एडवांस क्वेश्चंस है, एडवांस corporate अकाउंट के नाम से एक सब्जेक्ट बनाना चाहिए। ये होना चाहिए एक सिंपल वाला और एडवांस corporate अकाउंट, और उसको एक अलग से सेमेस्टर में दे देना चाहिए था आपको, सेमेस्टर नंबर तीन में, या फिर सेमेस्टर जो भी बनता है जहां पे खाली है, सेमेस्टर छह थोड़ा सा खाली छोड़ा हुआ है, वहां एडजस्ट कर देना चाहिए। तो अब क्या करें, उनको लगता है ये भी बहुत कम सब्जेक्ट है, सिलेबस बड़ा कम है, क्योंकि सही से चीजों को करने के लिए उन्होंने जो लेक्चर डिजाइन किया है कि भैया इस लेक्चर को करने में बोलते हैं पांच लेक्चर में खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन जिसने बनाया है कभी आप अपने बच्चे को पढ़ा के देखना और पांच लेक्चर में खत्म करके देखना कि कर पाते नहीं कर पाते। इतने बड़े बड़े चैप्टर हैं आपके और इतने सारे कॉन्सेप्ट होते हैं, क्योंकि बच्चा अब अब तो शुक्र है, मैं ये मानना चाहता हूँ du वालों की एक तो बहुत शुक्र है कि सेकंड सेमेस्टर में दिया। पहले पता है किस सेमेस्टर में देते थे, चौथे सेमेस्टर में देते थे, तब तक बच्चा सब शेयर कैपिटल मटिया पलीत कर देता था, भूल जाता था, और चौथे सेमेस्टर तक कहाँ याद आए। अभी फिलहाल ये तो है कि बारहवीं का थोड़ा थोड़ा याद रहता है, लेकिन चौथे में तो वो भी याद नहीं रहता था पहले।
आगे देखिए, E 40% of creditor are to be reduced to 75% and balance 60% reduced to 80%। भाई साहब क्या बात कह दी इसने। अब देख लेते हैं इसको, ई वाले पॉइंट को। यही इसकी खासियत है इस चैप्टर की। इसके जो लैंग्वेज है वो बहुत मतलब थोड़ा सा घुमा फिरा देते हैं कई बार। पहले हम क्रेडिटर लिख लेते हैं, फिर बात करेंगे। क्रेडिटर है हमारा एक लाख सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। अब कहता है कि इसके अंदर दो पार्ट, फोर्टी परसेंट क्रेडिटर, इसका फोर्टी परसेंट निकाल लो और बचे सिक्सटी परसेंट क्रेडिटर। फोर्टी परसेंट कितना आ गया? अब कहता है जो फोर्टी परसेंट वाला हिस्सा है ना, इसको पचहत्तर परसेंट तक रिड्यूस कर दो, यानी इसको पचहत्तर परसेंट ही दो। तो अगर हम इसको पचहत्तर परसेंट ही पेड करेंगे तो बोला गया इसको पेड करो मात्र कितने, पिछहत्तर परसेंट पेड कर दो बस इसको, इस वाले अमाउंट को। और इस वाले अमाउंट को बोलते हैं कि अट-, अस्सी परसेंट पेड कर दो। तो भैया क्रेडिटर में एक लाख छियासठ हजार और टू क्रेडिटर टू, आप जितना पेड करोगे, तो पेड करने का मतलब क्या है, पेड करना है कि नहीं करना है, ये देख लो। रिड्यूस, जब पेड शब्द बोले तो भैया पैसा देना है, जब पेड शब्द ना बोले तो क्रेडिटर उतना रहेगा ऑलरेडी बैलेंस शीट में, बैंक से मत दे देना। तो अभी बैंक की बात नहीं कर रहा, तो हम क्रेडिटर सारा रिड्यूस क्यों करें, जितना क्रेडिटर रिड्यूस होगा उतने से एंट्री करेंगे। तो यहाँ पे देख लो पिछहत्तर परसेंट पेड करेंगे तो यहाँ पे फायदा हो गया। थोड़ा सा मैं इधर कर दूं क्योंकि मुझे अब आगे समझाने के लिए। चलो भैया इसको सेवेंटी फाइव परसेंट अगर पेड करने की बात कर रहा है, पेड मतलब कि रह जाएगा, तो सेवेंटी फाइव परसेंट तो उनचास आठ सौ रहने की बात कर रहा है, तो यहाँ मेरा फायदा हो जाएगा सोलह हजार छह सौ का फायदा। यहाँ पे निन्यानवे छह सौ का अस्सी परसेंट रहने की बात कर रहा है, सेवेंटी नाइन सिक्स एट्टी, तो यहाँ जो फायदा होगा वो फायदा हो गया उन्नीस नौ सौ बीस। और आप लाइन में देखेंगे creditor are to be reduce to this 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 balance reduce, यहाँ पेमेंट का बात नहीं करा गया है, तो हम ये अजम्पशन लेके चल रहे हैं क्रेडिटर भाई तुझे पैसे नहीं देंगे, तेरे अमाउंट को रिड्यूस करेंगे। तो हमारा फायदा कितना होगा, एक सोलह हजार छह सौ ये वाला फायदा, एक उन्नीस नौ सौ बीस ये वाला फायदा, तो टोटल फायदा फायदे की एंट्री कर लेंगे उन्नीस नौ सौ बीस है ना, छत्तीस पाँच सौ बीस का फायदा, छत्तीस पाँच सौ बीस और रिकंस्ट्रक्शन।
बताइए एक बार बताइए, इस एंट्री में किसी बच्चे को कोई डाउट है तो जल्दी जल्दी बताइए। इस एंट्री में किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए। ये रहा ना बैलेंस 40, बैलेंस 60। बताइए एक बार समझ के धीरे धीरे, क्योंकि आगे जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे थोड़ी सी मुसीबत दिक्कतें बढ़ती जाएगी और जैसे जैसे करते जाएंगे सब काम होता रहेगा। अमाउंट कैसे कैलकुलेट किया मुझे पता था। चलिए, हमारा क्रेडिटर है कितना? क्रेडिटर है 1,66,000। मैं एडजस्टमेंट को उठा के ले आता हूं यहां। चलो भाई एडजस्टमेंट दूसरे पेज पे चलो, और अब एडजस्टमेंट को बड़ा करके दिखाते हैं आपको ताकि समझ में आए। और पीछे जनरल एंट्री करेंगे, यहाँ वर्किंग नोट करेंगे, पीछे साफ साफ यहाँ करके फिर जनरल एंट्री करेंगे, ठीक है। अब थोड़ा बड़ा बड़ा दिखेगा तो बच्चों का दिमाग खुलेगा। आ जाइए, हमने ये वाला कर लिया, ये वाला कर लिया, ये कर लिया, ये कर लिया, इस पे चल रहे हैं अभी। कहता है भैया क्रेडिटर 40% क्रेडिटर, तो यानी मैं पीछे बैलेंस शीट में आपको दिखा दूं भैया मेरा जो क्रेडिटर था वो 1,66,000 है, तो बस इसका अमाउंट लिखने का काम आएगा 166। अब जो कहता है कि इसका 40% ऑफ क्रेडिटर, इसका मतलब इसका 40% पार्ट, तो इसका 40%, तो बाकी 40% की चर्चा कर रहा है तो मैं लिख ही लूं 40%, पढ़ता जाऊंगा और करता जाऊंगा। तो 1,66,000 इंटू 40%, छियासठ चार सौ। और क्या कह रहा है, जैसे जैसे कहे ना इस चैप्टर के अंदर वैसे वैसे करते जाओ, आसानी हो जाती है। इसके बाद टू बी रिड्यूस 75%, इसको कम कर दो, कम कर दो, इसको कम करना है। कितना कम करना है? 75% तक कर दो इसको, यानी इसका मतलब 75% तक कर दो, इसका मतलब इसमें से 25% घटा दो, 25% घटा दो, तो छियासठ चार सौ इंटू में 25%, सोलह छह सौ।
तो ये उनचास आठ सौ कहने का मतलब है अब बचा लो, मतलब ये वाला अब तुम्हारा लाइबिलिटी बचेगा, ये लाइबिलिटी बचेगा। इतना आपने बोला कम कर लो, सर क्वेश्चन में कहाँ लिखा है कि 25% कम कर लो, उसने क्वेश्चन में लिखा है कि 75% तक बचा लो, तो ये तो 75% ही हो गया ना, ये तो 75% ही हो गया ना बचाने वाली बात, समझे? या तो आप 75% सीधा घटा के बाकी का फायदा निकाल लो, या 25% निकाल के बाकी का निकाल लो, वो आपके ऊपर डिपेंड है। आगे कहता है बैलेंस 60%, तो भैया अगर आपने 40% इधर कर दिया तो बैलेंस तो 60% ही बनेगा ना। तो बैलेंस 60% की बात चल रही है तो बैलेंस 60% की क्या कहता है, उसको भी घटा दो 80%। तो पहले बैलेंस 60% तो निकाले, 1,66,000 का 60% या गया 99,600। कहता है इसको घटा दो 80%, इसका मतलब 80% घटाने का 80% तक बचा लो, रिड्यूस टू है तो टू का मतलब होता है इतना हो गया। अगर आपका टू लिखा हो रिड्यूस टू, रिड्यूस टू, तो इसका मतलब होता है कि अब इतना रहेगा, अब इतना रहेगा, बचेगा। और अगर लिखा हो रिड्यूस बाय, तो इतने अमाउंट से कम करो, इतने अमाउंट से कम करो, तो भैया रिड्यूस टू अब इतना रहेगा, कितना रह जाएगा वो 80% रह जाएगा। तो कितना घट जाएगा भैया, 20% घट जाएगा। तो 20% इसका आ गया 19,920, तो रह कितना जाएगा सर 79680। ये अब हमारे बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में चला जाएगा, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में चला जाएगा। ये था सर एडजस्टमेंट नंबर ई। तो इसी के हिसाब से हम अपना फायदा फायदा इसमें से निकाल लेंगे, तो ये भी हमारा फायदा हो गया और ये भी हमारा फायदा हो गया, दोनों फायदे को जोड़ दे तो हमारा ये जनरल एंट्री क्रिएट हो गया 36,520 का। अब बताओ किसी बच्चे को डाउट, मैं एडजस्टमेंट पे फोकस करता हूँ। निफ्टी 135 पॉइंट प्लस, भाई यहाँ पे निफ्टी थोड़ी पढ़ा रहे हैं, ये तो बाद में पढ़ोगे, निफ्टी सेंसेक्स बच्चे देख रहे हैं। आप यूट्यूब वाला माहौल मत क्रिएट करो यहाँ पे, वहां पे भी टीचर लाइव, मैं यूट्यूब पे लाइव इसलिए नहीं पढ़ाता, पढ़ाओ क्या पूछते अंट संट है, क्या बात कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। यहाँ चल रहा है मैथ्स का, बच्चे पूछ रहे हैं कल खेलने गया था।
आपका एक सब्जेक्ट है फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट, उसमें आपको देखते हैं कितना निफ्टी सेंसेक्स आता है। कहता है 20% स्टॉक एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट का मतलब होता है नष्ट हो गए, बर्बाद हो गए, खराब हो गए, which is sold at 40% book value. इसका क्या मतलब हुआ सर? इसका मतलब हुआ कि भैया जब स्टॉक खराब हो जाते हैं तब भी वो बेच दिया जाता है, तब भी वो क्या होता है, बिक जाता है। जब स्टॉक खराब होते हैं तब भी बिक जाता है। एक बार आप इसका अमाउंट निकाल के दिखाओ फटाफट, तब माने। पच्चीस दो सौ, बच्चों ने बताया सर पच्चीस दो सौ, ठीक है। अब इसका कहने का मतलब है, देखिए यहाँ फायदा और नुकसान निकालने की बात चलती है, ज्यादा नहीं करते हम बात। कहता है बीस परसेंट ऑफ स्टॉक, तो पहले स्टॉक का अमाउंट देख लेते हैं भैया। स्टॉक यानी इन्वेंट्री, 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 इन्वेंट्री दो दस। कहता है भैया हमारे पास दो लाख दस हजार इन्वेंट्री है, इसमें से आप सबकी बात मत करो, इसमें से सिर्फ और सिर्फ आप बात करो कितने परसेंट की, बीस परसेंट। तो बीस परसेंट की अगर हम बात करते हैं तो बीस परसेंट बयालीस हजार हो गया। कहता है ये बयालीस हजार का बिल्कुल बेकार हो गया। तो आप समझिएगा बात को, कई बार कुछ सामान हमारा खराब हो जाता है तब भी स्क्रैप में बिक जाता है। जैसे मेरे पास ये कैलकुलेटर है, अगर मैं इस कैलकुलेटर को तोड़ दूं तो खराब तो हो गया, लेकिन मैं इसको बेच सकता हूं फिर भी। लेकिन बेचते टाइम पे हमें बहुत नॉमिनल सा अमाउंट मिलता है, बहुत कम अमाउंट, जिसे आप रजिस्टर यूज करते हो, रजिस्टर आप अब जब पूरा भर देते हो वो तो अब यूज करने लायक नहीं रहा, लेकिन आप तब भी बेच देते हो उसको। तो आप समझो बात को, कहता है कि भैया बयालीस हजार का सामान खराब हो गया, इसी सामान को, इसी खराब सामान को which is sold forty percent of book value, इसी को आपने बेच दिया फोर्टी परसेंट पे, फोर्टी परसेंट। वैसे तो नुकसान आपका बयालीस हजार हुआ, लेकिन आप इससे फोर्टी परसेंट पे तो बेच ही रहे हो ना, तो फोर्टी परसेंट यानी सोलह हजार आठ सौ रुपए में इसे बेच रहे हो। तो नेट में नुकसान अगर मैं आपसे पूछूं तो बयालीस का नुकसान होता, लेकिन सोलह आठ सौ मिल गए। तो बच्चों ने बताया भी था सर पच्चीस हजार दो सौ रुपए का आप लिख लो यहाँ पे नेट में लॉस हो गया। नेट में लॉस कितना हो गया, पच्चीस हजार दो सौ। तो आइए जनरल एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। तो क्या करेंगे sir, stock account debit, stock account debit. हमारा स्टॉक तो पूरे बयालीस का ही खराब हुआ, और टू बैंक से बेचेंगे तो आएगा ना बैंक में, चलो नहीं पैसा आएगा बैंक में, मैं वही सोच रहा हूँ एंट्री गड़बड़ कैसे हो गई। अच्छा स्टॉक क्रेडिट होगा ना, मैं वही सोच रहा हूँ मेरी गणित कैसे खराब हो गई। Bank, bank account debit, reconstruction debit, और अब क्रेडिट हो जाएगा टू स्टॉक बयालीस हजार, पच्चीस हजार दो सौ।
सोलह आठ सौ। ये लो जी, सभी को क्लियर है ये एंट्री? सभी स्टूडेंट को क्लियर है? अगले एंट्री पे कहता है goodwill, preliminary expense, debit balance, profit and loss, written off तैंतीस हजार of provide provision for doubtful debts, fix asset should be appreciated by ten percent. कहता है अगर आपके अकाउंट में गुडविल है उसको जीरो करो, रिटर्न ऑफ का मतलब जीरो करो, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस है उसको जीरो करो, प्रॉफिट एंड लॉस का अगर कोई लॉस है तो उसको भी जीरो करो, और आप अपने बैड डेट्स को भी तैंतीस हजार रुपए से कम कर दो, और सर आपके फिक्स एसेट्स जितने भी है उन सभी को दस परसेंट बढ़ा दो। यानी ये एक एडजस्टमेंट नहीं है, काफी सारे एसेट्स और लाइबिलिटी के ऊपर, एसेट्स के ऊपर बेसिकली एडजस्टमेंट है। तो मैं अपने वाले सवाल में देखूँ तो मुझे कहा गया कि सर आप अपने इसमें से गुडविल को हटाओ, ये गुडविल किसी काम का नहीं है, कहाँ है ये, इसको जीरो करो, तो एक तो ये नुकसान। और बोला गया भाई प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को जीरो करो, ये नुकसान। और बोला गया लॉस को हटाओ, ये भी हमारा, अ, रिकंस्ट्रक्शन को कम करेगा। यानी तीन बातें ये हैं। तो पहले मैं इन तीन बातों पे जनरल एंट्री कर दूं, और कहां करूं मैं इन तीन बातों पे जनरल एंट्री, बताइए कहां करें। मैं पॉइंट लिख देता हूं, A B C D E F, A B C D E F तक तो हो गया है। अब इसको कॉपी करके अगले पेज पे चलते हैं और इसकी एंट्री आगे जाएगी। थोड़ा सा ये अटपटा होगा लेकिन अब दिखाने के लिए मुझे करना पड़ेगा, दूसरा कोई चारा है नहीं। ये सब मिटा दिया जाए क्योंकि यहाँ एफ जी एच के बाद शुरू करेंगे बिल्कुल फ्रेश एंट्री। इसको ऊपर कर दिया जाए समझाने के लिए। तो हम बात कर रहे थे कौन सी एंट्री की, हम बात कर रहे थे सर ये गुडविल। तो हमारा सब जो जो खराब होगा पहले रिकंस्ट्रक्शन डेबिट हो जाएगा, टू में आ जाएगा आपका गुडविल कम हो गया, टू में आ जाएगा प्रिलिमिनरी एक्सपेंस एक्सपेंस, और टू में आ जाएगा सरप्लस। तो भैया गुडविल कितने का है ढूंढो भैया, goodwill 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 one sixty seven.
और भैया क्या है, पच्चीस हजार। लॉस कितने का है, थ्री फिफ्टी थ्री। इन सबको जोड़ के रिकंस्ट्रक्शन में लिख दो। हालांकि हम चाहें तो बाकी के एसेट्स जो लॉस वाले हैं उसको भी यहीं एडजस्ट कर सकते हैं। डेटर भी बोला कम करने को ना, लो इसको छोटा करा, यहाँ डेटर भी लेके आओ। डेटर कितना बोल रहा है, तैंतीस हजार। अब इकट्ठा ही लिख देते हैं, तैंतीस हजार, पैंतीस तीन, पच्चीस हजार, सोलह सात सौ, ये आ गया बयालीस सेवन सेवन डबल जीरो। ठीक है, अभी ये पूरा नहीं हुआ, कहता है एसेट्स को बढ़ाओ दस परसेंट, और किसको बढ़ाओ आप, इंटेंजिबल जो फिक्स एसेट्स है, लैंड एंड बिल्डिंग और प्लांट एंड मशीनरी, यही दोनों तो फिक्स एसेट्स है, तो इन दोनों को बढ़ाओ। तो दोनों को बढ़ाने में हमें क्या करना होगा सर, इसको थोड़ा थोड़ा, अरे ये वापस आ गया, टोटल गलत है, तीन तिरपन, तीन तिरपन, पाँच अठहत्तर। अब आ जाओ सर, आपका प्लांट एंड मशीनरी बढ़ेगा, प्लांट एंड मशीनरी आपका प्लांट एंड मशीनरी के बाद लैंड एंड बिल्डिंग, और ये चला जाएगा रिकंस्ट्रक्शन में। कितने रुपए प्लांट एंड मशीनरी, तीन लाख है तो दस परसेंट ही तो बढ़ाना है। नहीं, पहले प्लांट एंड मशीनरी तो दो पंद्रह है, इक्कीस पाँच सौ, तीस हजार, इक्यावन हजार पाँच सौ, ये देख लीजिए। इसके बाद लास्ट में कहता है आपका कॉस्ट, जो रिकंस्ट्रक्शन करता है वो फ्री में काम नहीं करेगा, उसको भी तनख्वाह उनख्वाह देना है, तो उसके लिए पैसा देते हैं, तो ये पूरा नुकसान ही हो गया उसको देना। रिकंस्ट्रक्शन टू बैंक की एंट्री करेंगे इसकी, रिकंस्ट्रक्शन टू बैंक, क्योंकि उसको पैसा देना है। सोलह, और एक छुपी हुई एंट्री है जो कि सबको करने के बाद एक कैपिटल रिजर्व की एंट्री बनानी पड़ेगा। वो कब पता चलेगा, जब तक हम कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बना नहीं लेते। तो मैं यहाँ पे एक फटाफट से कैपिटल रिडक्शन क्वेश्चन में वैसे रिक्वायर्ड है prepare reconstruction balance sheet of company, journal entry बोला नहीं है, लेकिन मैंने जर्नल एंट्री करा है, और इसलिए करा है कि हमें समझ में आ जाए ये पूरा मामला है क्या। तो ये बन गया हमारा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट। अब आपको फटाफट से अमाउंट वगैरह बताते जाना है मुझे कि क्या क्या जाएगा, फायदे और नुकसान की बात चलेगी यहाँ। फायदा हुआ क्रेडिट में, नुकसान हुआ डेबिट में। तो भैया फायदा रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट है पर्टिकुलर, पर्टिकुलर। अब ये वाला जो यहाँ दिख रहा है वो तो लिख ही ले, नुकसान हो गया सर टू, किससे नुकसान हुआ? गुडविल से हुआ, टू प्रीपेड एक्सपेंस से हुआ, प्रीलिमिनरी एक्सपेंस से हुआ, टू डेटर से हुआ, और टू और किससे हुआ? सरप्लस। तो भैया इन सब का अमाउंट लिखो, 167, पच्चीस हजार, पाँच तिरपन, सॉरी तैंतीस हजार, पाँच तिरपन। इसके बाद डेटर की बात करते हैं, सरप्लस की बात करते हैं, और अब नुकसान की बात कर रहे हैं ना, फायदा हो गया लैंड एंड बिल्डिंग पे। अभी लिखेंगे, मेरे सामने है नहीं, नहीं तो मैं लिख देता मैं। इक्कीस पाँच सौ बिल्डिंग, फायदा हुआ तीस हजार, ये नुकसान हुआ बैंक से, यानी कौन सा एक्सपेंस है? रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट, तो बैंक से ही नुकसान मानेंगे इसको। तो कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, कहाँ लिखे नुकसान, इधर बैंक से जाएगा, कितने का? सोलह आठ सौ बीस। अब आ जाते हैं हम और भी एंट्री पे। हाँ बैंक अकाउंट कोई बात नहीं, हम नहीं बना रहे, बोला नहीं है तो हम ना कैश नोट्स टू अकाउंट्स में एडजस्ट कर देंगे। क्या इक्विटी शेयर से फायदा चार बीस का, तो बाय इक्विटी शेयर कैपिटल चार बीस। मुझे याद है जहां तक प्रेफरेंस शेयर से भी फायदा हुआ था अस्सी हजार से, मुझे जहां तक याद है सर क्रेडिटर से भी फायदा हुआ था, इंटरेस्ट से भी हुआ था। क्रेडिटर से हमारा फायदा हुआ था छत्तीस पाँच सौ बीस, छत्तीस पाँच सौ बीस हमें फायदा है, इंटरेस्ट से भी हुआ था बाईस हजार, हमें पता है एक और इंटरेस्ट से हुआ था अनसिक्योर्ड से बारह हजार। देख लेते हैं भैया पूरे चले नहीं चले। सर ये भी कर लिया, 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 और स्टॉक से हमारा नुकसान हो गया था सोलह आठ सौ, स्टॉक से नुकसान हो गया था बाय स्टॉक सोलह आठ सौ। अब नुकसान अच्छा बेचा था पच्चीस दो सौ, हाँ नुकसान है ना ये टू पच्चीस दो सौ। अब एक एंट्री, कई बार ऐसा होता है दोनों साइड बराबर हो जाता है तो कोई टेंशन नहीं है, अगर बराबर नहीं हुआ तो एंट्री करना पड़ता है। तीस हजार, चार बीस, अस्सी हजार, छत्तीस पाँच सौ बीस, बाईस हजार, बारह हजार, छः बाईस जीरो बीस, चेक कर लेना एक बार।
छः बाईस जीरो बीस माइनस वन वन सिक्सटी सेवन, पच्चीस हज़ार, तैंतीस हज़ार, पचपन तीन हज़ार। ये पचपन तीन हज़ार थोड़ी था, ए यार ये गलत हो गया, तीन तिरपन, तीन तिरपन, सोलह आठ सौ बीस और ये पंद्रह सौ आया, आप चेक करो, दो हज़ार है। अच्छा पच्चीस दो सौ है, मैंने सात सौ कर दिया तो दो हज़ार आ गया, ठीक है, डन। अब बनाना है बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट बनाना मैं आपको होमवर्क दूं, बना पाओगे? बना पाओगे बैलेंस शीट? ठीक है, तो कल कौन सा दिन है? फ्राइडे है ना, तो बैलेंस शीट की मैं अलग से रिकॉर्ड करके वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। सिर्फ बैलेंस शीट आपको बनाना है, फिर चेक करना है। पाँच तिरपन सरप्लस है, ठीक है। बैलेंस शीट आपको बनाना है और उसके साथ सारा का सारा करना है। तो मेरे हिसाब से आपको देखो आंसर तो बुक में भी गिवन है, लेकिन जनरल एंट्री नहीं था, तो जिन बच्चों को जनरल एंट्री नहीं था वो देख सकते हैं, ये देख लीजिए आप फटाफट से। बैलेंस शीट आपको दिया और एकदम नीट एंड क्लीन, और आप सभी ना रजिस्टर वाले कंप्लेंट वाले नंबर पे भेजेंगे बैलेंस शीट में, बस ओवरव्यू करूंगा और उस पर लिख दूंगा अच्छा है या फिर बेकार है या फिर गलती है या फिर सही है।